नमस्ते, मेरा नाम शुभम है और आप मुझे Brain of Bihar पे देख रहे हैं। sahara india और सेबी का जो मामला था उसका केस लिस्ट हुआ था 8 अगस्त को, जिसका ऑर्डर भी साइट पे अपलोड हुआ है और इसका नेक्स्ट डेट दिया गया है 7 सितंबर, 7/9/2022। लेकिन क्या ये मेन केस की सुनवाई होगी 7/9 को? इसमें असमंजस है। हमने एक दो आदमी से बात करने की भी कोशिश की कि क्या सर आ, ये केस जो लिस्ट हुआ है 9 सितंबर को, इसमें मेन केस का हियरिंग हुआ होगा जिसमें से 25,000 करोड़ sahara india का छूटना है या जो भी होना हो। लेकिन इसमें सीधा लिखा हुआ है ये चीज़ कि ओनली फॉर इंटरवेंशन एप्लीकेशन। एक इंटरवेंशन एप्लीकेशन आपका लगा था 33,117, 2021 में किसी ने डाला था, उसी को विड्रॉ करने के लिए नया इंटरवेंशन 2022 में पड़ा है। उसी की हियरिंग का डेट दिखा रहा है साइट पर 7/9/2022। क्या इसमें मेन केस की सुनवाई संभव नहीं है? और इतना इंटरवेंशन एप्लीकेशन लग रहा है उसमें केस के सुनवाई के करने के लिए सेबी के तरफ से भी, सहारा के तरफ से भी, तो ये कौन सा कोर्ट का सिस्टम है जिसमें मेन केस का सुनवाई के लिए डेट नहीं आ रहा है और केस विड्रॉ करने का अगर आया तो उसका सुनवाई का डेट तुरंत पड़ जा रहा है, लिस्ट हो जा रहा है केस। तो ये बहुत ही दुखदाई है। भगवान करे कि इस, इसका सुनवाई हो जाए 7 सितंबर को और कुछ ना कुछ नती-, नतीजा आए, चाहे वो जिसके पक्ष में आए। या 25,000 करोड़ छोड़ना भी है तो sahara india को छोड़ के दे, दे, देख लिया जाए, क्योंकि sahara india का कहना है कि 25,000 करोड़ मिलेगा तभी हम देंगे, नहीं छोड़ना है तो इस तरह से सारे लोग इंतजार करते करते थक गए हैं। अब इसका नतीजा कुछ ना कुछ जल्द से जल्द आना चाहिए। दूसरा है कि आज़ादी का 75वां आपका वर्षगांठ देश मना रहा है, बहुत ही हर्षोल्लास के साथ मनाया जा रहा है। आप लोगों को भी आज़ादी का 75वां सालगिरह मुबारक हो मेरे तरफ से। लेकिन क्या आज़ादी इसीलिए मिली थी कि जो लोग पैसा ले ले रहे हैं वो हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट तक दिखाते रहे लोगों को? उनको तो सबसे ज़्यादा आज़ादी का फायदा उनको मिल रहा है क्योंकि वो आज़ाद हैं, पैसा ले लेंगे, भुगतान नहीं करना पड़ेगा और हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट करते रहेंगे। sahara india भी लेटर जारी कर रहा है कि वो अपना लीगल सेल मजबूत कर रही है। कंपनी तो जान गई है कि लीगल सेल पे ही हम जितना दिन खींचना है खींच सकते हैं केस को, ऐसे कोई कुछ अब नहीं होने जा रहा है। तो सहारा के तरफ से भी लेटर आया था कि लीगल सेल हम अपना मजबूत कर रहे हैं और ताकि विवाद का निपटारा किया जा सकता है। वो जान रहे हैं कि अब भरपूर मात्रा में कंप्लेन अब आएगा। और हाँ, पेमेंट दो ही आदमी करा सकता है अब sahara india से, या तो सरकार, सरकार भी नहीं चाह रही है कि पेमेंट हो। सरकार अगर चाहती तो इतना दिन तक केस सुप्रीम कोर्ट में नहीं लटका रहता।
इतना पुराना केस राम मंदिर वाला कैसे सरकार ने चाहा तो तुरंत उसका डिसीजन आ गया, मंदिर बनना शुरू हो गया। तो जब सरकार चाहेगी तो बहुत बड़ा बड़ा केस तुरंत लिस्टिंग होता है, उसका निर्णय आता है। तो सरकार चाहेगी तब। और दूसरा है कि सहारा से पेमेंट लेना होगा तो उसके एजेंट और फ्रेंचाइजी मैनेजर, फ्रेंचाइजी मैनेजर जो लोग हैं 10% 20% लोग भी अगर साथ हैं तब तक सहारा भुगतान नहीं करेगी, जब तक कि 100% लोग इसके अगेंस्ट में नहीं आ जाते। तो मेरा एक रिक्वेस्ट है कि जो भी एजेंट लोग अभी भी सहारा इंडिया के पक्ष में हो वो इसका विरोध शुरू करें और फ्रेंचाइजी मैनेजर लोग भी उनसे पूछे कि जब कौन डीडी बना के भेजा, जब सहारा इंडिया में पैसा जमा हो रहा था तो डीजी ब्रांच के माध्यम से ऊपर जा रहा था ना, तो जब डीडी बना के भेजने वाले फ्रेंचाइजी मैनेजर हैं तो जब उधर से आने का बारी है तो ये, ये भी काम उन्हीं का है कि वो पूछ के बताएं कि क्या हो रहा है और प्रेशर बनाएं। तो जब तक फ्रेंचाइजी मैनेजर बगावत नहीं करेंगे पूरे इंडिया के एक साथ, तब तक सहारा इंडिया भुगतान निकालने वाली नहीं है, उन लोगों पे एक दुक्कीता केस कर देगी। इसीलिए मेरा रिक्वेस्ट है कि जितने भी फ्रेंचाइजी मैनेजर और एजेंट साथ में हैं वो लोग भी विरोध शुरू करें, नहीं तो ऐसा ही पैसा निकालने वाली नहीं है, अपना लीगल सेल मजबूत कर लेगी और सबको हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट भेजने की तैयारी में है कि जब तक सुप्रीम कोर्ट नहीं जाइएगा, केस भी ड्रॉ क्यों हो रहा है सुप्रीम कोर्ट से, इनका भुगतान हो गया होगा, तो सब लोग का पॉसिबल है क्या कि जाएंगे और भुगतान वहां से लेंगे। लेकिन सोसाइटी का तो निर्णय होना है दिल्ली हाई कोर्ट से, पटना हाई कोर्ट वाला भी मैटर सब अब सितंबर में सुनवाई होगा। लेकिन क्यूसप का कुछ पता नहीं चल रहा है। क्यूसप कॉर्पोरेट लिक्व ये थी आपका इंसॉल्वेंसी प्रोसेस में थी, लेकिन वो अब स्टेटस हट गया है और वो दिखा रहा है कि अब कंपनी का बैलेंस शीट 2020 तक फाइल है। तो इसका कंप्लेन फिर से किया जा सकता है वो मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स में और सेबी में भी, क्योंकि सोसाइटी का कंप्लेन एमसीए के अंतर्गत नहीं आती है तो नहीं जा सकता, वो दिल्ली हाई कोर्ट में ही जो फैसला होना है होगा। सहारा इंडिया कमर्शियल कॉरपोरेशन का है तो सेम मैटर है जो सुप्रीम कोर्ट में जो केस चल रहा है उसका निर्णय आएगा तभी ये दोनों कंपनियों में जो पैसा है उसका कुछ निर्णय होगा। क्योंकि अगर कि कहीं भी हम लोग केस करेंगे, रिलीज ऑफ मनी का केस बनता है और केस जाके मान लीजिए सुप्रीम कोर्ट में ही हम लोग कर देते हैं तो केस जाके उसमें टैग हो जाता है। तो जब मेन केस का निर्णय कुछ आएगा तभी नया भी केस हम लोग करेंगे तो उसका कुछ होगा, इसीलिए उसमें कुछ करने से अभी फायदा नहीं है। रहा क्यू सब का बात, तो क्यू सब का कंप्लेन करना जरूरी है और आप लोग एमसीए में भी कर सकते हैं और सेबी में भी कर सकते हैं, क्योंकि अब हमको डाटा निकालना पड़ेगा डायरेक्टर लोगों का भी, कौन-कौन डायरेक्टर हैं आप पहले थे, उन सारे लोगों को नोटिस जाएगा। और एमसीए का साइट 15 अगस्त से लेकर 30 अगस्त तक अंडर कंस्ट्रक्शन मतलब चला जाएगा अपडेशन के लिए, तो कोई काम नहीं होगा। तो मिला जुला के अब सितंबर में ही कुछ होने जाने वाला हमको भी लग रहा है।
लेकिन एक चीज और देखने में आया कि विंड्स का लोग प्रचार कर रहे हैं, अच्छी बात है, कहीं आपको काम करना चाहिए, दो रुपया जिससे आए। लेकिन विंड्स के बारे में हम आप लोग को बता दें कि पहले पार्टनरशिप फॉर्म था विंड्स, जिसमें आप लोग को sahara india बता रहा है कि हम इसे को-, कोई कोलैबोरेशन किए हैं और उसमें आप लोग काम कीजिए, आपका फ्यूचर बहुत अच्छा है। ब-, अच्छा बात है, हम किसी कंपनी का विरोध नहीं करना चाहिए। अब उसको कंपनीज एक्ट में रजिस्टर कर लिया गया है 7 जुलाई को। एमसीए के डाटा में आप जाइएगा तो उसमें दिखा रहा है कि 7 जुलाई को कंपनी रजिस्टर हो गई है। लेकिन एक बात इसमें ये है कि दो डायरेक्टर हैं इसके, एक डायरेक्टर 7-8 कंपनी में डायरेक्टर हैं पहले से, और दूसरा है नितिन रघुवंशी कोई हैं, और एक है अतुल श्रीवास्तव, दो ही डायरेक्टर हैं। इनका डिटेल आप लोग देख सकते हैं। और कंपनी का ऑथोराइज कैपिटल 15 लाख मात्र है और पेड अप कैपिटल 10 लाख। पेड अप कैपिटल वो होता है जिस जो कि कंपनी में लाया जाता है बिजनेस शुरू करने के लिए। तो अब आप लोग ये समझ लीजिए जो काम कर रहे हैं कि 10 लाख रुपया पूंजी से ये विंड्स स्टार्ट हुआ है, कितना बड़ा पूंजीपति का कंपनी है। और इसके डायरेक्टरशिप में ना सुब्रतो राय है ना उनके फैमिली का कोई है, दो लोग नए लोग डायरेक्टर हैं। इनके बारे में अच्छे से आप लोग पता कर लीजिएगा काम करने से पहले, क्योंकि बाद में फिर सोसाइटी की तरह ये पल्ला झाड़ेंगे कि हम इसमें नहीं है। तो सोसाइटी और पार्टनरशिप एक्ट का तो कहीं डाटा नहीं रहता है, जिसके चलते आप लोग को पता भी चल सके। तो विंड्स भी पहले पार्टनरशिप फर्म था, अब बहुत जगह इसका साइट में जाइएगा तो अभी भी गलती दिख रहा है, क्योंकि कंपनी एक्ट में जब रजिस्ट्रेशन हो गया तो हर एक जगह पहले पार्टनरशिप लिखा हुआ था, अब आगे आगे कंपनी कंपनी एक्ट के तहत रजिस्टर हो गई है, कर्नाटका बेंगलुरु का एड्रेस है। उसमें भी एक दो जगह गलती है, आप लोग देख लीजिए कि कंपनी एक्ट में रजिस्ट्रेशन के बाद भी दिख-, लिखा हुआ है कि कंपनी एक पार्टनरशिप फर्म है और पार्टनरशिप एक्ट 1932 से ये रेगुलेट होती है, जो कि सरासरी गलत है। इसको विंड्स वालों को तुरंत सुधार लेना चाहिए। अगर मेरा वीडियो वो लोग देखते हैं तो स्क्रीनशॉट में हम आपको दिखा दे रहे हैं कि कहाँ गलती है, और आप लोग भी जाके टर्म एंड कंडीशन वाला सेक्स-, सेक्शन में देख सकते हैं कि इनका ये अपडेशन में अभी फिलहाल हुआ है तो हो सकता है अपडेशन में छूट गया हो। तो इतना तगड़ा उसका मैनेजमेंट है कि इसको पता नहीं है कि कंपनी है कि पार्टनरशिप फर्म है, साइट पे भी वही गलत सलत कर रही है, जैसे तैसे करते आई है, जैसे सहारा ग्रुप की हर एक कंपनियां करते रही है। तो ये आज़ादी वाला महीना है, सब लोग आज़ादी मना रहे हैं, बहुत ही खुशी की बात है। और हर घर तिरंगा का भी मुहिम मोदी सरकार चला रही है, लेकिन हर घर तिरंगा से ज़्यादा ज़रूरी है कि हर दिल तिरंगा रहे, क्योंकि बहुत कटाक्ष भी आ रहे हैं कि एक सोशल मीडिया पे ही वायरल हो रहा था आपका कि तिरंगा तो है इसके पास लेकिन घर नहीं है। तो मोदी जी को इस पे भी ध्यान होना चाहिए कि हर एक आदमी का घर हो जाए कम से कम, कि वो तिरंगा फहरा लगा सके अपने घर में। दूसरा एक एक कटाक्ष का वायरल हो रहा है ईडी वाला, आप लोग देखिए और इसका मीनिंग समझिए।
एक पंडित जी हैं और वो हाथ देखते हैं, जैसे रोड के किनारे लोग पंडित जी लोग चाहे जो भी लेके बैठते हैं ऐसे हस्त हस्तरेखा का जो कि डिटेल बताते हैं, और लेकिन ये हाथ के इशारा से ईडी वाले समझ रहे हैं कि ये कांग्रेसी हैं और इनके यहाँ चला जाए, ये कटाक्ष है। तो इसका मीनिंग यही हुआ कि जिधर कांग्रेस का हाथ छाप दिखेगा ईडी उधर ही जाएगी। तो क्या ईडी केवल राजनीतिक फायदा के लिए ही यूज किया जाएगा सरकार के द्वारा कि सहारा श्री और ऐसे ऐसे लुटेरे लोगों के पीछे भी ईडी और सीबीआई लगेगी जो कि गरीबों का पैसा लेके नहीं दे रहे हैं। तो इस कटाक्ष में इनका यही मीनिंग है कि हम हाथ देखने वाले पंडित जी, हम कांग्रेस के नहीं हैं, आप गलत समझ रहे हैं, यही इसका मान्य हुआ। दूसरा एक पंचायत टू का वीडियो बहुत ज़्यादा तेज़ी से वायरल हुआ है कि देख रहे हो ना विनोद, तो वो एकदम बहुत ही अच्छा हमको लगा, इसीलिए हम चाह रहे हैं कि दो चार दस सेकेंड हम अपने वीडियो के लास्ट में भी आप लोग को दिखा दें, क्योंकि ये एकदम मतलब ज़मीनी हकीकत को दिखाया गया है। पंचायत टू जो कि अमेजन प्राइम वीडियो पे ये आता है, तो ज़्यादा तो हम नहीं दिखा सकते हैं क्योंकि कॉपीराइट और ये सब का स्ट्राइक फिर आने का झंझट से हम दूर रहना चाहते हैं। दस सेकेंड का है, लास्ट में आप लोग देख के और आनंद लीजिए। बाकी जैसा भी अपडेट रहेगा सहारा इंडिया पर हम आप लोगों को देते रहेंगे। धन्यवाद।
हमको ना प्लास्टिक वाला चुनौती से बढ़िया स्टील वाला चुनौती लगता है।
<laughs> चुनौतियाँ भुलाता बहुत है ना भैया, तो इसीलिए स्टील वाला नहीं लेते, महंगा पड़ता है। और गरीब आदमी है तो क्या ठीक। खानवा बनने वाला था है तो उसमें दीवार खड़ा कर दिए, अभी तक तो लैट्रिन के सीटवे नहीं लगा है। <laughs>
हाँ, जगमोहन के यहाँ एकदम उल्टा किए हैं, वहाँ सीट लगा दिए हैं लेकिन दीवारें खड़ा नहीं किए हैं।
आय?
बताइए वो उसमें जाता भी।
क्या करेगा बेचारा भैया।
देखिए भूषण जी, हम लोग कोशिश कर रहे।